हर्दोई जिले के माधुगंश्थाना इलाके की लखाई से उढ़ाई गाउं में 14 वर्षी अबालक की हत्या का पुलिस ने खुलासा करती हुए एक युवक को गिरफ्तार कर लिया आरोपी युवक ने किशोर की हत्या इस वज़े से कर दी थी क्योंकि वह उसके प्रेम संबंदों में बाधग बना हुआ था दरसल किशोर ने आरोपी को अपनी मा के साथ अपत्ती जनक हालत में देख लिया था और उसके बाद भी बाद हो गया था इसके बाद आरोपी ने किशोर की गला दबा कर हत्या कर दी थी फिलाल आरोपी युवक को पुलिस ने जेल भेज दिया है और वहीं 6 दिसंबर को हर दोई जीले के माधो गंश्थाना इलाके के लखाई से उढ़ाई गाओं में 14 वर्षी किशोर शबीर का शव गाओं के बाहर खेत में पीपल के पेड के पास मिला था उसके गला दबा कर हत्या की गई थी इस मामले में अग्यात के विरूध हत्या का मुकदमा दर्च करवाय गया था वही पुलिस इस ब्लाइंड मर्डर को दर्श कर मामले के खुलासे में जुट गई थी मामले का खुलासा करते हुए S.P. अमित कुमार ने बताया कि मृतक किशोर की मा के अवैद संभन्द इस इस ही गाव निवासी रियासत से थे उसके चलते रियासत उसके घर आया जाया करता था एक रात किशोर ने दोनों को अपती जनक हालत में देख लिया तो जम कर विवाद हुआ था इससे नराज होकर रियासत ने किशोर की गला दबा कर हत्या कर दी वही पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर उसके पास से एक मोबाईल और दो शीशी शराब बरामत की है S.P. ने बताये कि आरोपी को जेल भेजा गया है और उस रात इन दोनों का जगड़ा हुआ जिस जगड़े दोरान रियासत ने सबीर का कला दबा कर हत्या कर दी जगड़े पास्ते का जगड़े पास्ते क्वेड़ें भी है दो मारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद